हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो के माध्यम से एक बार फिर हम आपके साथ आ चुके हैं। इस वीडियो को आप जो भी कैंडिडेट है बिल्कुल रूप से गौर से सुनिएगा, क्योंकि आप लोग जानते ही हैं बिहार स्वास्थ्य विभाग के अंतर्गत ANM 8853 का अभी यहाँ पर Joining प्रक्रिया चल रही है। बहुत कैंडिडेट Joining कर लिए हैं। अब Joining जिन जिन कैंडिडेटों ने पूरे राज्य के अंतर्गत जिस जिला में आपका Joining दिया है, Joining लेने के बाद यहाँ पर एक बार पुनः दो नोटिस जारी किया गया है पोस्टिंग से रिलेटेड। अब आप लोग को पोस्टिंग कैसे होगा उससे रिलेटेड यहाँ पर दो नोटिफिकेशन जारी किया गया है, दो पुनः जिला का। और दोस्तों यहाँ पर बता दूँ कि ये जो दो नोटिस जारी किया है इसमें फिर से Joining लेने के लिए बोला गया है। और पुनः Joining कैसे लेना है, कौन कौन से डॉक्यूमेंट लगेगा, वो सारा डिटेल्स आपको इस वीडियो के माध्यम से दिखाएंगे। और ड्यूटी कब से शुरू हो रहा है वो भी दिखा देते हैं। तो चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। <clears throat> सबसे पहले दोस्तों <clears throat> एक नोटिफिकेशन मैं आपको दिखाऊंगा। ये नोटिफिकेशन आप लोग सबसे पहले देख सकते हो। इसमें क्या लिखा हुआ है, राज्य स्वास्थ्य समिति बिहार पटना के पत्रांक चार ट्रिपल थ्री दिनांक इक्कीस दस दो हज़ार इक्कीस के द्वारा जिला वैशाली अंतर्गत संविदागत पदस्थापित ANM जिनके द्वारा दिनांक एक ग्यारह दो हज़ार बाईस से बारह ग्यारह दो हज़ार बाईस तक में जिला स्वास्थ्य समिति वैशाली के कार्यालय में योगदान किया गया है, उनका पदस्थापन दिनांक उन्नीस ग्यारह दो हज़ार बाईस को लॉटरी के माध्यम से किया गया है। लॉटरी में भाग लेने हेतु संबंधित ANM को सूचनार्थ प्रेषित। यानी कि दोस्तों इसमें यह बताया जा रहा है कि जो ANM कैंडिडेट <clears throat> जो ANM कैंडिडेट एक से लेकर के बारह ग्यारह दो हज़ार बाईस तक वैशाली जिला में आप लोग Joining किए हो, उन सारे कैंडिडेटों को अब पदस्थापन किया जाना है, यानी कि पोस्टिंग किया जाना है पीएचसी के अंतर्गत। अब पीएचसी के अंतर्गत जो ये पोस्टिंग किया जाना है तो ये सिस्टम आपको लॉटरी के माध्यम से किया जाएगा, क्योंकि उस जिले के अंतर्गत जितने भी पीएचसी सेंटर है वहाँ पर पोस्टिंग करने में थोड़ा इधर उधर हो सकता है, क्योंकि चॉइस वाला सिस्टम हो जाएगा, तो इसीलिए लॉटरी सिस्टम किया जा रहा है। ये लॉटरी सिस्टम के माध्यम से आप लोग को पोस्टिंग दिया जाएगा। अब ये जो लॉटरी सिस्टम है आप लोग को, ये लॉटरी सिस्टम में अगर बात करेंगे तो उन्नीस ग्यारह दो हज़ार बाईस को, यानी कि उन्नीस नवंबर को ये लॉटरी सिस्टम किया जाएगा। अब जो कैंडिडेट वैशाली जिला में ज्वाइन किए हो उन्नीस ग्यारह को आप लोग जिला स्वास्थ्य समिति जहां पर योगदान दिए थे वहां पर जा करके इस लॉटरी सिस्टम में भाग लेंगे। ये लॉटरी सिस्टम क्या होता है कि एक डब्बा में आप सारे कैंडिडेटों का नाम लिख करके डाल दिया जाएगा, पीएचसी के नाम लिख करके डाल दिया जाएगा और उस डब्बा में से निकालते जाएगा, वो एप्लीके मतलब रख दिया जाएगा और आप अपने मन से निकालते जाइए। जहाँ पर आप लोग को जिन कैंडिडेटों को पड़ेगा वो सारा कैंडिडेट वहाँ पर आप लोग जा करके पदस्थापन लेंगे, योगदान लेंगे उस पीएचसी सेंटर पर, और उसी दिन से आप लोग का ड्यूटी स्टार्ट हो जाएगा। तो ये वैशाली जिले के लिए था, आपने देख लिया। अब जो मैं बात करूंगा एक और जिला का, उसके बारे में देख लीजिए। अब दोस्तों दूसरा जिला का जो मैं बात करने वाला हूं, यहाँ पर देख सकते हो जिला स्वास्थ्य समिति मधुबनी, यानी कि जिला स्वास्थ्य समिति मधुबनी मधुबनी जिला के अंतर्गत जिन कैंडिडेटों ने Joining किया है उसके रिगार्डिंग ये आदेश जारी किया गया। इस आदेश के अंतर्गत सेम चीज़ लिखा हुआ है, जो कैंडिडेट ANM पोस्ट पर आप लोग एक नवंबर से अगर पाँच नवंबर के बीच में जिन कैंडिडेटों ने योगदान किया था, सभी योगदान करने वाले कैंडिडेटों को, Joining लेने वाले कैंडिडेटों को यहाँ पर पोस्टिंग लिस्ट जारी कर दिया गया है। और पोस्टिंग लिस्ट जो जारी किया गया है, आप लोग अपना पोस्टिंग में नाम चेक कर लें और कैसे पुनः Joining करना है वो सारे डॉक्यूमेंट के साथ आप लोग देख लीजिए। सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ, आज कैंडिडेट का नाम लिखा हुआ है और पिता का नाम या फिर हस्बैंड का नाम लिखा हुआ है। उसके बाद यहाँ पर एड्रेस दिया हुआ है कि वह कहाँ की रहने वाला है, उस एड्रेस को यहाँ पर लिखा हुआ है। साथ ही दोस्तों यहाँ पर अगर आप लोग बात करिएगा तो डेट ऑफ बर्थ भी यहाँ पर दिया हुआ है कैंडिडेट का, और आप लोग को सीरियल नंबर कितना है वो दिया हुआ है, और कहाँ पर पोस्टिंग दिया गया है वो चीज़ यहाँ पर दिया गया। तो जिन कैंडिडेट ने मधुबनी जिला में पोस्टिंग पाए हो वो सारे कैंडिडेट यहाँ पर इस लिस्ट के माध्यम से, ये लिस्ट हम टेलीग्राम ग्रुप में डाल देंगे, आप सारे कैंडिडेट अपना चेक कर लीजिएगा कि आप लोग को कहाँ पर यहाँ पर दिया गया है और आप लोग जा कर के बिल्कुल रूप से Joining कर पाएंगे। इस लिस्ट में आप सारे कैंडिडेटों के यहाँ पर दिया हुआ है। तो दोस्तों बिल्कुल रूप से अपना मैच कर लीजिए, देख लीजिए कि आप लोग को कहाँ पर पोस्टिंग दिया हुआ है। अब दोस्तों जब यहाँ पर पोस्टिंग आप लोग लेंगे तो पोस्टिंग लेने के लिए जब जाइएगा तो पुनः एक बार Joining करना होगा। अब Joining करने से रिलेटेड इसमें जानकारी है, हम आपको जानकारी पूरा दिखा देते हैं, एक बार अच्छा से आप लोग देखते रहिएगा। इसी नोटिस में पुनः इसमें लिखा हुआ है, आप लोग वही सेम चीज़ लिखा हुआ है जो आपको पहले वाला लेटर में लिखा था कि ग्यारह हज़ार पाँच सौ रुपया सैलरी दिया जाएगा। और ये जो पत्र निर्गत हुआ है उसके पंद्रह सॉरी सात दिन के अंतर्गत आप लोग को Joining करना है, एक सप्ताह के अंतर्गत, यानी कि चौदह ग्यारह को ये लेटर जारी किया गया। अब चौदह ग्यारह को ये लेटर जारी किया गया तो एक इसमें सात दिन जोड़िएगा तो कितना हो जाएगा, इक्कीस, यानी कि इक्कीस नवंबर से पहले सारे कैंडिडेटों को Joining कर लेना है। अब जब Joining करने के लिए जाइएगा जहाँ पर आप लोग को पोस्टिंग दिया गया है, जैसे कि ये पोस्टिंग का पैलेस है, तो यहाँ पर Joining करने के लिए जाइएगा तो सेम डॉक्यूमेंट लगेगा जो आपने जिला में Joining करने टाइम में दिया था। यहाँ पर देख सकते हो डॉक्यूमेंट का लिस्ट जारी किया गया है, इस लिस्ट के अकॉर्डिंग आप लोग को यहाँ पर जाना है। जैसे कि मेडिकल सर्टिफिकेट ले जाना है सिविल सर्जन से बना करके, मैरिज डिक्लेरेशन फॉर्म ले जाना है, service agreement, employment bond, attestation form, self verification form, character incident form, certificate, ये सारा डॉक्यूमेंट ले जा करके आप लोग को Joining करना है। शपथ पत्र भी आप लोग को लगेगा, शपथ पत्र लेकर के जाना है। साथ ही डॉक्यूमेंट यहाँ पर जो भी लिखा हुआ है पूरा डॉक्यूमेंट लेकर के आप लोग को चले जाना है। एक सप्ताह के अंतर्गत Joining करने के लिए बोला गया है, तो एक सप्ताह के अंतर्गत सारे कैंडिडेट ज्वाइन कर लेंगे। तो दोस्तों इसी प्रकार की नई नई जानकारी अगर आप लोग को जानना है ANM GNM से रिलेटेड, तो चंदन भाई का इस चैनल को सब्सक्राइब करें और जिन कैंडिडेट ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हो पहले सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों को शेयर करिए वीडियो, जिससे कि सबको पता चले कि मधुबनी और वैशाली में पोस्टिंग आ चुका है और टाइम पर जाकर के अपना पोस्टिंग पैलेस पर Joining कर लेंगे और सारी प्रक्रिया में लग जाएंगे। चलिए दोस्तों इसी तरह की नई नई वैकेंसी वाला नोटिफिकेशन आपको नेक्स्ट वीडियो में लेकर के आएंगे। वीडियो कैसा लगा कमेंट में बताइएगा और आपके लिए नई वीडियो लेकर बहुत ही जल्द आ रहे हैं बीटीएससी से रिलेटेड, बिहार तकनीकी सेवा आयोग से रिलेटेड। तब तक के लिए बाय बाय।